Students, welcome in my channel way to become expert in Sanskrit. आज की इस वीडियो में रीट के सिलेबस में जोड़े गए नए टॉपिक यानी sankhya gyanam का ज्ञान प्राप्त करेंगे, अर्थात इसके बारे में जानेंगे कि संख्या ज्ञान का प्रयोग संस्कृत में किस प्रकार से किया जाता है और संख्याओं को किस प्रकार से लिखा जाता है और रीट के एग्जाम में किस प्रकार से क्वेश्चन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए, सबसे पहले एक एक को संस्कृत में क्या लिखते हैं, तो देखिए एक को जब हम संस्कृत में लिखेंगे तो किस किस प्रकार से लिखेंगे, एकः, एका, एकम। मेरे साथ साथ बोलते जाइए, सारे कंफ्यूजन क्लियर कर दूंगी, ठीक है, बोलते जाइए, फिर मैं बताऊंगी आपको कि एकः, एका, एकम ये तीन अलग अलग क्यों हैं, इनका प्रयोग किस प्रकार से होता है, क्वेश्चन किस प्रकार से बनता है, वो सारी चीजें आपकी क्लियर की जाएंगी। एकः, एका, एकम, द्वौ, द्वे, द्वे, ये आपको लर्न करने का तरीका है। द्वौ, द्वे, द्वे, त्रयः, तिस्रः, त्रीणि, त्रयः, तिस्रः, त्रीणि, त्रयः, तिस्रः, त्रीणि, चत्वारः, चत्वारः, चतस्रः, चत्वारि, चत्वारः, चतस्रः, चत्वारि, पंच, देखिए पंच, पंच, पंच। अब मैंने यहाँ पर जो है पंच, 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 यानी तीनों में एक जैसा लिखा है, तीनों के ही नीचे जो उससे ऊपर वाले यानी चार तक जहां तक अलग अलग थे। देखिए एक में क्या था, एकः एका एकम, दो में क्या था, द्वौ द्वे द्वे, तीन में त्रयः तिस्रः त्रीणि, चार में चत्वारः चतस्रः चत्वारि। यहाँ एक से लगा करके चार तक तीनों अलग अलग शब्द थे, लेकिन पांच में की जब बारी आई तो क्या हुआ, पंच पंच पंच, यानी पांच एक ही तरीके से, यहाँ पर भी पंच, यहाँ भी पंच और यहाँ पर भी पंच। पंच मीन्स क्या होता है, पांच। फिर यहाँ पर अलग अलग शब्दों का प्रयोग क्यों हुआ, देखिए इसके बारे में जाने। देखिए यह हमारा एकः एका एकम, जो एकः जो है ये किसमें है, पुल्लिंग में। पुल्लिंग में जब हम एक का प्रयोग करते हैं तो हम लिखते हैं एकः पुल्लिंग में, एका स्त्रीलिंग में, एका स्त्रीलिंग में, और एकम किसमें है, नपुंसकलिंग में। किसमें है, नपुंसकलिंग में। देखिए ये पुल्लिंग, ये स्त्रीलिंग और ये नपुंसकलिंग। यानी कहने का मतलब जब हम पुल्लिंग में एक का प्रयोग करते हैं तो हम एकः का प्रयोग करेंगे। यानी कहने का मतलब जैसे बालक है, देखिए मैं एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझा देती हूँ यहाँ पर। जैसे एक बालक, जैसे बालकः, फिर बालिका, एक बालिका, एक बालिका या एक पुस्तक, तो क्या होगा? पुस्तकम। तो देखिए जब बालकः, बालक के साथ, बालकः बालक के साथ जब एक वचन का प्रयोग करेंगे, यानी एक बालक का बतख के बारे में बताएंगे, तो हम यहाँ लिखेंगे एकः बालकः, क्योंकि बालक शब्द क्या है? पुल्लिंग है। बालक शब्द क्या है? पुल्लिंग है, तो उसके लिए उसके साथ पुल्लिंग एक का ही प्रयोग करेंगे, तो क्या लिखेंगे? एकः बालकः। और यदि ये स्त्रीलिंग है तो एक बालिका के लिए किसका प्रयोग करेंगे? एका बालिका, एका बालिका। और वही यदि नपुंसकलिंग चीज है तो हम इस यहाँ पर एक में किसका प्रयोग करेंगे? एकम, एकम पुस्तकम, एकम पुस्तकम। उसी प्रकार से यदि जो है दो बालक है, दो बालक यानी पुल्लिंग में द्वौ का प्रयोग करेंगे, स्त्रीलिंग में द्वे का और नपुंसकलिंग में भी द्वे का। और यदि देखिए तीन की बात आती है, मान लो कहे आए कि तीन बालक, देखिए यहाँ पर जो है मैं हिंदी में सेंटेंस लिख देती हूँ, फिर उसको संस्कृत में कन्वर्ट करके बताती हूँ। जैसे तीन बालक, तीन बालक, या फिर बात आती है तीन बालिका की, तीन बालिका या तीन पुस्तक, तीन पुस्तक। तो देखिए अब इसको किस प्रकार से लिखेंगे? तीन बालक, देखो देखो तीन बालक, बालक पुल्लिंग है, बालक पुल्लिंग है तो किसका प्रयोग होगा? त्रयः। और बालक तीन है यानी कहने का मतलब बहुवचन में है, तो क्या लिखेंगे? बालकाः, त्रयः बालकाः। इस बात का हमेशा ध्यान रखें, एक बालक के लिए बालकः, दो के लिए बालकौ, और दो से ज्यादा तीन चार जितने भी बालक है तो हम बालकः का प्रयोग करेंगे, तो क्या होगा? त्रयः बालकाः। तीन बालिका, बालिका शब्द क्या है? स्त्रीलिंग है, तो स्त्रीलिंग में देखिए तीन के लिए क्या होगा? तिस्रः। क्या लगाएंगे? तिस्रः, तिस्रः बालिकाः, क्योंकि बालिका का बहुवचन क्या होता है? बालिकाः, तिस्रः बालिकाः। और तीन पुस्तक, पुस्तक शब्द क्या है? नपुंसकलिंग है, तो नपुंसकलिंग के लिए किसका प्रयोग होगा? त्रीणी का। तो क्या होगा देखिए, त्रीणी पुस्तकानि, त्रीणी पुस्तकानि, तीन पुस्तकें। त्रयः पुल्लिंग था इसलिए, तिस्रः स्त्रीलिंग था और त्रीणी नपुंसकलिंग था, इसलिए अशुद्ध सेंटेंस भी दिए जाएंगे, यानी कहने का मतलब गलत सेंटेंस दिए जाएंगे, अशुद्ध को शुद्ध करने के लिए भी दिया जाएगा। तो आपको जैसे यहाँ पर तिस्रः की जगह त्रयः दे दे, त्रयः बालिका, और उसमें लिखे, देखिए वो चार ऑप्शन दे दे, एक तो त्रयः बालिका दे दे, एक तिस्रः बालिका दे दे, एक त्रीणी बालिका दे दे। तो आप उसमें करेक्ट वाला ऑप्शन क्या होगा आपका? तिस्रः, क्योंकि आपको काउंटिंग याद है, आपने प्रिपेयर की है और आपको पता है कि त्रयः पुल्लिंग में होता है, तिस्रः स्त्रीलिंग में होता है और त्रीणी नपुंसकलिंग में होता है। इसलिए इस प्रकार का प्रयोग पहले, सबसे पहले काउंटिंग या, याद करना जरूरी है। काउंटिंग जब प्रिपेयर हो जाएगी तो आप इजीली इसको प्रयोग यहाँ पर कर सकोगे। तो देखिए मैं आगे की काउंटिंग आपको बताती हूँ। एकः एका एकम, द्वौ द्वे द्वे, त्रयः तिस्रः त्रीणि, चत्वारः चतस्रः चत्वारि। पंच एक बार ही याद कर लेंगे कि क्योंकि पांच पंच जो है वो तीनों लिंगों में एक जैसा ही होता है, यानी चार तक अलग अलग लिंग में अलग अलग प्रकार से प्रयोग होते हैं। ये पुल्लिंग में, ये स्त्रीलिंग में और ये नपुंसकलिंग में। और चार के आगे की पूरी काउंटिंग जो है वो सभी लिंगों में, यानी कहने का मतलब तीनों ही लिंगों में एक समान रूप से प्रयोग की जाती है। अब देखिए याद करने का तरीका, एकः एका एकम, द्वौ द्वे द्वे, त्रयः तिस्रः त्रीणि, चत्वारः चतस्रः चत्वारि, पंच षट, पंच षट, सट या फिर आप षड भी लिख सकते हो, सट या षड, पंच षट, सप्त अष्ट, सप्तमी सात, अष्ट आठ नौ दस, नौ दस। देखिए आपको ट्वेंटी तक की काउंटिंग लर्न करने की आवश्यकता होती है, उसके बाद की काउंटिंग आपको मैं बनाना बता दूंगी ताकि आप इजीली उसको बना सकेंगे। देखिए यहाँ तक याद करें अच्छे से। एकः एका एकम, द्वौ द्वे द्वे, त्रयः तिस्रः त्रीणि, चत्वारः चतस्रः चत्वारि, पंच षट्, सप्त अष्ट, नौ दस। अब आगे देखिए इलेवन यानी ग्यारह को क्या कहते हैं संस्कृत में, ये देखिए यहाँ मैं आगे लिखती हूँ ग्यारह को। देखिए ग्यारह को क्या लिखेंगे, एकादश। ग्यारह को क्या लिखेंगे, एकादश। एक प्लस दस तो क्या बनेगा, एकादश। बारह को क्या लिखेंगे, द्वादश, द्वादश। तेरह को क्या कहेंगे, त्रयोदश, त्रयोदश। चौदह को क्या लिखेंगे, चतुर्दश। क्या लिखेंगे चौदह को, चतुर्दश। पंद्रह को क्या लिखेंगे, पंचदश। पंद्रह को क्या लिखेंगे, पंचदश। सोलह को षोडश। सोलह को क्या लिखेंगे, षोडश। सत्रह को सप्तदश, सप्तदश। अठारह को अष्टादश, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है यहाँ पर, अष्टादश। उन्नीस को क्या लिखेंगे? देखिए उन्नीस को हम नव दस भी लिख सकते हैं, नव दस। और बीस को लिखेंगे विंशति। बीस को क्या लिखेंगे हम? विंशति। वी के ऊपर अनुस्वार, स, ती में छोटी की मात्रा और विसर्ग, विंशति। और उन्नीस को हम नौ दस भी कह सकते हैं और एको न विंशति, विंशति मीन्स बीस और एको न, एक मीन्स एक और न मीन्स नहीं है। तो देखिए हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, एको न विंशति, एको न विंशति, यानी बीस में एक नहीं है, बीस में एक नहीं है, तो क्या हो गया वो उन्नीस। एको न विंशति, बीस में एक कम है, एक नहीं है, तो उसको उन्नीस बोलते हैं। तो उन्नीस के लिए हम नौ दस का भी प्रयोग कर सकते हैं और एको न विंशति का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो देखिए इलेवन से और ट्वेंटी तक की वापस से लर्न करेंगे हम। ग्यारह को क्या कहेंगे? एकादश। बारह को द्वादश, तेरह को त्रयोदश, चौदह को चतुर्दश, पंद्रह को पंचदश, सोलह को षोडश, सत्रह को सप्तदश, अठारह को अष्टादश, उन्नीस को नवदश या एकोनविंशति, क्योंकि आपको पता होना चाहिए ऑप्शन में अगर मान लो एकोनविंशति दे दिया और आपने तो ऐसा पढ़ा ही नहीं, आपने नौ दस ही पढ़ा है, तो आप जैसे मान लो फॉर एग्जांपल जैसे क्वेश्चन इस प्रकार से पूछे, उन्नीस को Sanskrit में कहते हैं या उन्नीस जो है वो Sanskrit शब्देशु लिखत, इनको जो है Sanskrit शब्दों में लिखो और कुछ और संख्या दे दें, दो तीन संख्या दे दें, ठीक है, इनमें से कौन सा करेक्ट है, या फिर choose the correct option plus उसके साथ साथ जो है मैच द फॉलोइंग में सही मैच करना अगर आपको दे दिया जाए, तो अगर वहां पर एकोनविंशति शब्द नहीं दे रखा है तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको खोल खोल करके बताना, हर एक चीज़ के बारे में बताना मेरा अपना कर्तव्य है, तो इसलिए यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। नौ दस, नौ मीन्स नौ और दस मीन्स दस, नौ और दस कितने होते हैं? उन्नीस। और एकोनविंशति एक नहीं है बीस में, बीस में से एक नहीं है यानी एक कम है, तो क्या हो जाएगा? उन्नीस। क्लियर? ये थी हमारी बीस तक की काउंटिंग। अब देखिए इक्कीस, इक्कीस को हम क्या कहेंगे? ट्वेंटी वन अगर आता है तो वो किस प्रकार से, देखिए विंशति मतलब बीस, आगे तक की काउंटिंग मैं अब आपको लिखना सिखाऊंगी। इक्कीस, ट्वेंटी तो है, ट्वेंटी में एक और शामिल है, तो इक्कीस को हम क्या कहेंगे? एक, एक को तो क्या कहेंगे? एक, और बीस को क्या कहेंगे? विंशति, एक विंशति, एक विंशति। बाईस को क्या कहेंगे हम? देखिए द्वाविंशति, द्वा विंशतिः। बाईस को क्या कहेंगे? द्वाविंशतिः। तेईस को क्या कहेंगे हम? देखिए तेईस, ट्वेंटी थ्री, यानी देखिए तीन और है किसमें? बीस में, तो तीन के लिए क्या होगा? त्रयोविंशतिः, त्रयोविंशतिः। चौबीस के लिए क्या होगा? देखिए चतुर्विंशतिः, ये चतुर्विंशतिः, चतुर्विंशतिः। पच्चीस के लिए क्या लिखेंगे हम? पंचविंशतिः, पंचविंशतिः, पंचविंशतिः। छब्बीस के लिए क्या लिखेंगे? देखिए षड्विंशतिः, क्या लिखेंगे? छब्बीस के लिए षड्विंशतिः, क्या हो जाएगा? षड्विंशतिः। सत्ताईस के लिए क्या लिखेंगे? देखिए हम सप्तविंशतिः, सप्तविंशतिः। अट्ठाईस के लिए क्या लिखेंगे? अष्टविंशतिः, अष्टविंशतिः। उनतीस के लिए यानी ट्वेंटी नाइन के लिए क्या लिखेंगे हम? नवविंशतिः, नवविंशतिः। और तीस के लिए हम क्या लिखेंगे? त्रिंशत। क्या लिखेंगे? त्रिंशत। तीस के लिए क्या लिखेंगे हम? त्रिंशत। और देखिए जिस प्रकार से मैंने आपको यहाँ पर नौ, दस और एको नवविंशति लिखना बताया था, वैसे ही यहाँ नवविंशति यानी ट्वेंटी नाइन, उनतीस को हम एक नहीं है किसमें? तीस में एक नहीं है, तो हम क्या लिख सकते हैं? एको नौ त्रिंशत, ऐसा भी हम लिख सकते हैं। एको नौ त्रिंशत मीन्स तीस में एक नहीं है। अब आपने देखिए ट्वेंटी वन से और थर्टी तक की जो काउंटिंग देखी, उसमें आपने देखा कि जो बाद वाला जो अक्षर है वो तो पहले है और उसके बाद वो कितने में ऐड हो रखा है। जैसे देखिए एक है, एक कितने में जुड़ा हुआ है? बीस में जुड़ा हुआ है, तो एक को पहले लिख दिया और विंशति को बाद में, यानी एक प्लस बीस, द्वा मीन्स दो प्लस विंशति ही यानी बीस, दो और बीस, तीन और बीस, चार और बीस, पाँच और बीस, छः और बीस, सात और बीस, आठ और बीस, नौ और बीस, और उसके बाद तीस के लिए क्या आता है? त्रिंशत। तीस के लिए क्या आ गया? त्रिंशत। ठीक है, अब उसके बाद देखिए मैं यहाँ पर चालीस के लिए बताती हूँ आपको, चालीस को क्या कहा जाता है Sanskrit में। तीस के लिए त्रिंशत, चालीस के लिए क्या होगा? देखिए चत्वारिंशत। क्या होगा? चत्वारिंशत। चालीस के लिए क्या होगा? चत्वारिंशत, चत्वारिंशत। ये दिखाई दिया आपको, चालीस के लिए चत्वारिंशत। पचास के लिए क्या होगा? देखिए पंचाशत, पचास के लिए क्या होगा? पंचाशत। अब इनकी सहायता से आप क्या लिख सकते हैं? आप 50 यानी 50 तक की काउंटिंग आप आसानी से लिख सकते हो। कैसे? देखिए चत्वारिंशत तो एक जो है यानी इकतालीस लिखना है, फोर्टी, फोर्टी वन लिखना है आपको, तो क्या लिखोगे आप? एक चत्वारिंशत, द्वाचत्वारिंशत, त्रयोचत्वारिंशत, चतुर्चत्वारिंशत, पंचचत्वारिंशत, षट्चत्वारिंशत, सप्तचत्वारिंशत, अष्टचत्वारिंशत, नवचत्वारिंशत और पंचाशत। क्लियर? देखिए जैसे पंचाशत यानी पचास को पंचाशत कहते हैं, वैसे ही साठ को क्या लिखेंगे? देखो साठ को लिखने के लिए क्या लिखेंगे हम? षष्ठी। क्या है? षष्ठी। षष्ठी विभक्ति होती है जब ठ होता है षष्ठी। देखिए ये वाली इधर देखिए ध्यान से, ये षष्ठी ये विभक्ति होती है। क्या होती है? विभक्ति होती है। और षष्ठी श स और ये टी, ट से टमाटर होता है, यहाँ पर ठ से ठठेरा, ये अल्प प्राण है, ये महाप्राण है, ध्यान रहे। और छोटी ई की मात्रा है यहाँ पर। षष्ठी साठ होता है, ठीक है। और सेवेंटी यानी सत्तर, सत्तर के लिए किसका प्रयोग करते हैं हम? सप्तति ही, सप्तति ही, सत्तर के लिए क्या लिखेंगे? सप्तति ही। अस्सी के लिए क्या लिखेंगे? देखिए अशीति, अ सी बड़ी और ती छोटी, अशीति ही, अस्सी के लिए अशीति ही। नब्बे के लिए अब देखिए नाइन्टी, नब्बे के लिए क्या लिखेंगे? नवति ही, नब्बे के लिए नवति ही। और सौ के लिए हम क्या लिखेंगे? जरा ध्यान से देखिए, सौ के लिए शतम, सौ के लिए क्या लिखेंगे? शतम। इस प्रकार से हमारी सौ तक की काउंटिंग हम जो है लिख सकते हैं। ध्यान रहे बाद वाला अक्षर पहले लिखना है और उसके बाद उसको उसमें ऐड करना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको आपको और समझा देती हूँ। देखिए जैसे 65 है, क्या है ये? 65। तो देखिए यहाँ पर पाँच ऐड हुए हैं, किसमें? साठ में। साठ प्लस पाँच, तो ये पाँच को पहले लिखना है। पाँच को लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? पंच। पाँच के लिए क्या आ गया? पंच। और कितने में जुड़ा है? वो सिक्सटी में, साठ में जुड़ा है, तो क्या हो जाएगा? पंच षष्टी ही, पंच षष्टी ही, वो क्या हो गया? पैंसठ हो गया, सिक्सटी फाइव हो गया, पंच षष्टी ही। जैसे देखिए मैं सेवेंटी एट लिख करके बताती हूँ आपको। सेवेंटी एट का मतलब क्या होता है? सेवेंटी प्लस एट। तो देखिए एट पहले लिखेंगे, सेवेंटी बाद में लिखेंगे, ठीक है। कैसे लिखेंगे? देखिए आठ को क्या कहेंगे? अष्ट। आठ को क्या लिखेंगे? अष्ट। और सत्तर के लिए क्या है हमारा? सप्तति ही, अष्ट सप्तति ही, ठीक है। अब देखिए जैसे 88 लिखेंगे या 85 या 84 ले लेते हैं हम, क्या ले लेते हैं? 84। तो देखिए 84 के लिए क्या लिखेंगे? चतुर अशीति। तो देखिए चतुर कैसे लिखते हैं, जरा ध्यान से देखिए, च तु र, र को हलंत होता है, चतुर, इधर देखिए च चतुर प्लस अशीति, च तु र, चतुर् मीन्स चार प्लस अशीति प्लस अशीति, अस्सी के लिए क्या लिखते हैं? ये अशीति ही। अब देखिए, अब इन दोनों को मिलाएंगे, यहाँ हलंत है, हलंत है तो इनको मिला देंगे तो क्या बनेगा? च तु, और ये र में अ मिल गया तो ये र पूरा हो गया, क्या बन गया? चतुर्शीति ही, ये बन गया चतुर। ये र हलंत वाला, हलंत वाले र में अ मिला तो र पूरा हो गया, शीति ही, तो क्या लिखेंगे इसको? चौरासी को यानी एटी फोर को क्या लिखेंगे? चतुर्शीति ही, और बोलेंगे तो क्या हो गया? चतुरशीति ही, चतुर अशीति ही। इस प्रकार से हम हंड्रेड तक की यानी सौ तक की काउंटिंग बना सकते हैं। और जो कोई भी शब्द आता है, कोई भी किसी भी प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं तो हम उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए एक बार फिर से जो काउंटिंग मैंने अभी आपको सिखाई है उसको वापस से एक बार रिवाइज कर लें। देखिए फर्स्ट में मैंने क्या बताया, एक एका एकम। क्वेश्चन किस प्रकार से बनाए जाते हैं, तो देखिए यहाँ चार तक के क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से बनाए जाते हैं कि आपको एक एक बालक, बालक के लिए एक शब्द का, दो का, तीन का, चार का प्रयोग करवा सकते हैं, बालिका के लिए करवा सकते हैं या किसी नपुंसकलिंग के लिए प्रयोग करवा सकते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे अशुद्धि संशोधन में भी पूछ सकते हैं। क्लियर? और REET में निश्चित रूप से पूछते हैं, ये वाला क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे तीसरा बालिका, यहाँ पर आपके त्रीणी दे देते, त्रीणी बालिका, या फिर ऊपर दे देंगे तीन बालिका, इसका शुद्ध वाक्य है या शुद्ध शब्द है तो जो है आप नीचे आपको ऑप्शन दे दे त्रयः बालिका, तीसरा बालिका, त्रीणी बालिका, या फिर जो है द्वौ बालिका, इस प्रकार से जो है आपको दे सकते हैं। और आपको पता है कि यहाँ पर तीन बालिका है, तीन बालिका है तो बालिका शब्द स्त्रीलिंग है तो उसके लिए तिस्रह का प्रयोग होगा, तो आप ये वाला ऑप्शन करेक्ट कर सकते हैं। चार तक इस प्रकार से पूछ सकते हैं। उसके आगे की काउंटिंग देखिए, आगे की काउंटिंग वो किस प्रकार से पूछेंगे, जैसे Sanskrit सेवेंटी नाइन, Sanskrit में सेवेंटी नाइन को कहते हैं तो सेवेंटी नाइन को क्या कहते हैं? सेवेंटी नाइन यानी एक कम अस्सी। एको न, एक कम के लिए मैंने आपको पहले भी बताया कि एक कम के लिए आप एको न का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? एको न। देखिए एको न, इसका यूज करेंगे, एको न मीन्स एक नहीं है। अगर वो एक किसमें नहीं है, जरा ध्यान से देखिए, अगर एक चालीस में नहीं है, एक कम चालीस है तो क्या लिखेंगे आप, यानी थर्टी नाइन होगा, तो थर्टी नाइन को क्या लिखेंगे आप, एकोन चत्वारिंशत। अगर फोर्टी नाइन है तो क्या लिखेंगे, एकोन पंचाशत। अगर फिफ्टी नाइन है तो आप क्या लिखेंगे, एकोन षष्ठी। अगर वो सिक्सटी नाइन है तो क्या लिखेंगे आप, एको न सप्तति, यानी सत्तर में एक नहीं है। यदि सेवेंटी नाइन है तो आप क्या लिखोगे, एको न अशीति। और अगर एटी नाइन है तो आप क्या लिखोगे, एको न नवति। और अगर नाइन्टी नाइन है तो क्या लिख सकते हो आप, एको न शतम भी लिख सकते हो और नव नवति भी लिख सकते हो। क्लियर? अच्छा, अब देखिए यहाँ एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। एकः एका एकम, द्वौ द्वे द्वे, त्रयः तिस्रः त्रीणि, चत्वारः चतस्रः चत्वारि, पंच पंच पंच, षट् सप्त अष्ट नव दस, एकादश द्वादश त्रयोदश चतुर्दश पंचदश षोडश सप्तदश अष्टादश नवदश विंशतिः, एकविंशतिः द्वाविंशतिः त्रयोविंशतिः चतुर्विंशतिः पंचविंशतिः षड्विंशतिः सप्तविंशतिः अष्टविंशतिः नवविंशतिः और त्रिंशत्। और उसके बाद मैंने आपको बताया कि चालीस को क्या कहते हैं, चत्वारिंशत्, पंचाशत पचास को, साठ के लिए षष्टि, सत्तर के लिए सप्तति, अस्सी के लिए अशीति, नब्बे के लिए नवति और सौ के लिए शतम। क्लियर? इस प्रकार से हम सौ तक की काउंटिंग आसानी से लिख सकते हैं और इस काउंटिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आता है तो आप आसानी से सोल्व कर सकते हैं। इस प्रकार से आपका ये टॉपिक बिल्कुल क्लियर होता है। उसके बाद भी अगर कोई कंफ्यूजन, कोई क्वेरी, कोई प्रश्न हो आपके मन में, आपके दिमाग में, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। यदि आपको इस वीडियो को देख करके आपकी काउंटिंग का जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो गया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आगे आने वाली वीडियो आपको तुरंत मिल सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।